नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको एक नए एपिसोड की श्रृंखला दिखाएँगे कि आदमी मरने के बाद जाता कहाँ है। आपने अपने बड़े बुजुर्गों से कहते सुना होगा कि मृत्यु के बाद शरीर की आत्मा तेरह दिन तक अपने घर में रहती है, मगर ऐसा क्यों? इस बारे में कभी आपने सोचा? अगर नहीं तो चलिए आज हम बताते हैं मौत के बाद आत्मा कहाँ जाती है। हिंदू धर्म में चार वेद हैं, अठारह पुराण हैं, जिनका विशेष महत्व है। इन वेद पुराणों में कई महत्वपूर्ण बातों की जानकारी दी गई है। इन वेद पुराणों में सबसे खास गरुड़ पुराण है, जो कि रहस्य से भरा हुआ है। गरुड़ पुराण में मृत्यु के उपरांत मनुष्य के साथ होने वाली गतिविधियों के बारे में जानकारी दी गई है। इसके अलावा इसमें और भी जानने को मिलेगा कि मृत्यु के बाद किस कर्म की सजा किसको क्या मिलती है। और हमारे आज के खास एपिसोड में देखिए मौत के बाद आत्मा जाति।
रायसेन begumganj से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। जिस तरह जीवन एक सत्य है, ठीक प्रत्येक व्यक्ति को यह भी भली भांति पता है कि मृत्यु भी एक ऐसा ही सत्य है, जिसे कोई जितना मर्जी झुटला दे, परंतु इसे बदला नहीं जा सकता। कहने का अर्थ है कि जिसने इस पृथ्वी पर जन्म लिया है, उसे एक ना एक दिन अपने प्राणों की आहुति देनी पड़ती है। इस बारे में हमने बहुत से लोगों से कई बार अपने बड़े बुजुर्ग लोगों से कहते सुना है कि मृत्यु के बाद मनुष्य के शरीर की आत्मा तेरह दिनों तक अपने घर पर ही रहती है। मगर ऐसा क्यों? इस बारे में क्या कभी किसी ने सोचा? नहीं तो आइए हम बताते हैं आपको इसके बारे में। गरुड़ पुराण। हिंदू धर्म में जब घर में किसी का निधन हो जाता है तो उस घर में तेरह दिन तक गरुड़ पुराण का पाठ किया जाता है। शास्त्रों के अनुसार मरने वाले की आत्मा लगभग तेरह दिनों तक उसी के घर पर रहती है। ऐसी स्थिति में गरुड़ पुराण का पाठ करने से मरने वाले की आत्मा को शांति मिलती है। गरुड़ पुराण में स्वर्ग, नरक, पाप, पुण्य, नीति, नियम और धर्म से जुड़ी कई बातों का वर्णन है। गरुड़ पुराण में जीवन और मौत के रहस्य छिपा हुआ है। इसमें किसी भी व्यक्ति के मृत्यु के पहले और उसके बाद की स्थिति के बारे में विस्तार से बताया गया है। गरुड़ पुराण में बताया है, जब किसी व्यक्ति की मृत्यु होती है तो यमराज के यमदूत उसे अपने साथ यमलोक ले जाते हैं। यहां पर उसके अच्छे और बुरे कर्मों का हिसाब होता है और फिर उसके 24 घंटे के अंदर यमदूत उस प्राणी की आत्मा को वापस घर छोड़ जाते हैं। यमदूत के द्वारा आत्मा को वापस छोड़ जाने के बाद मृतक की आत्मा अपने परिजनों के बीच भटकती रहती है और अपने परिजनों को पुकारती रहती है, लेकिन उसकी आवाज कोई नहीं सुन पाता। यह देखकर मृत व्यक्ति की आत्मा बेचैन हो जाती है और जोर-जोर से रोने लगती है, चिल्लाने लगती है। इसके बाद आत्मा अपने शरीर के अंदर प्रवेश करने की कोशिश करती है, पर शरीर तो जल गया है और वो इधर-उधर अपने शरीर को खोजती फिरती है, लेकिन यमदूत के पास बंदिश होने के कारण वह मृत शरीर में प्रवेश नहीं कर पाती है। इसके अलावा गरुड़ पुराण की माने तो यमदूत आत्मा और उसके परिजनों के पास छोड़कर जाती है तो उस समय उस आत्मा में इतना बल नहीं होता कि वह यमलोक वापस जा सके। गरुड़ पुराण के अनुसार किसी भी मनुष्य के मृत्यु के बाद जो 10 दिनों तक माकिया किया जाता है, उसे मृत आत्मा के विभिन्न अंगों की रचना होती है। जो ग्यारहवें और बारहवें दिन पिंडदान किया जाता है, उससे मृत आत्मा रूपी शरीर का मांस और त्वचा का निर्माण होता है। और जब तेरहवें दिन तेरहवीं की जाती है तो उस दिन मृतक के नाम का पिंडदान किया जाता है। उसी से ही वो यमलोक तक की यात्रा तय करता है। अर्थात मृत्यु के बाद मृतक के नाम का जो पिंडदान किया जाता है, उसी से ही आत्मा को मृत्यु लोक से यमलोक तक की यात्रा का बल मिलता है। इसलिए गरुड़ पुराण में बताया गया है, जब किसी मनुष्य की मृत्यु हो जाती है तो उसकी आत्मा तेरह दिन तक अपने परिजनों के पास, घर के पास भटकती रहती है और उसके बाद आत्मा मृत लोक से यमलोक की ओर निकल पड़ती है, जिससे पूरा करने के लिए उसे बारह महीने यानी कि एक साल का वक्त लगता है। इतना ही नहीं, मान्यता के अनुसार तेरह दिनों तक मृतक के नाम का किया गया पिंडदान उसके लिए एक वर्ष के भोजन के समान होता है। रायसेन begumganj से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट।